रायगढ़ में आज से शुरू हुआ तीन दिवसीय राष्ट्रीय रामायण महोत्सव। विभिन्न राज्यों और विदेश से आए कलाकार देंगे अपनी प्रस्तुतियाँ। पद्मश्री अनुज शर्मा और आर एस बारले, पूर्व आईएएस आरपीसी त्यागी सहित करीब 300 लोगों ने भाजपा की सदस्यता ली। एनटीपीसी सीपत ने स्वच्छता पखवाड़े के तहत उसलापुर रेलवे स्टेशन पर चलाया सफाई अभियान। और 4000 क्यूबिक मीटर से ज्यादा पानी बेवजह बहा देने के मामले में तीन अधिकारियों के खिलाफ मामला दर्ज, एसडीओ निलंबित। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं मोनिका शर्मा और आइए अब देखते हैं समाचार विस्तार से। पिछले वित्त वर्ष की आखिरी तिमाही में सकल घरेलू उत्पाद में 6.1 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है। सांख्यिकी मंत्रालय के पहले अस्थायी अनुमान में वित्त वर्ष 2022-23 के सकल घरेलू उत्पाद में 7.2 प्रतिशत की वृद्धि रही। यह अनुमान 20 आधार अंक ज्यादा है। सकल घरेलू उत्पाद की चौथी तिमाही में 6.1 प्रतिशत की वृद्धि पूर्व अनुमानित 5.1 प्रतिशत से काफी ज्यादा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2022-23 के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में वृद्धि पर संतोष व्यक्त किया है। श्री मोदी ने एक ट्वीट में कहा कि 2022-23 के सकल घरेलू उत्पाद में बढ़ोतरी के आंकड़े वैश्विक चुनौतियों के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था के लचीलेपन को दर्शाते हैं। उन्होंने कहा कि समग्र आशावाद और व्यापक अर्थव्यवस्था के मजबूत संकेतकों का ये दमदार प्रदर्शन हमारी अर्थव्यवस्था की भविष्य की बेहतर उच्च संभावना और देश के लोगों की दृढ़ता का उदाहरण है। रायगढ़ में आज से राष्ट्रीय रामायण महोत्सव का रंगारंग आगाज हो गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भक्तिमय माहौल में दीप प्रज्वलित कर इस तीन दिवसीय कार्यक्रम का शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री श्री बघेल का महोत्सव के शुभारंभ अवसर पर रामचरित मानस की प्रति भेंट कर स्वागत किया गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने रामनामी संप्रदाय को सम्मानित किया। कार्यक्रम में विभिन्न कलाकारों ने मार्च पास्ट कर रामायण के विविध रंगों की झलक दिखलाई।
ये पहला मौका है जब भगवान श्री राम के ननिहाल माने जाने वाले छत्तीसगढ़ में दूसरे देशों की मंडलियां अपने अपने तरीके से रामायण का मंचन करेंगी। इंडोनेशिया की मंडली छत्तीसगढ़ में पहली बार रामायण कक्विन को इसी महोत्सव के मंच पर उतारने जा रही है। इसमें विशेष रूप से भगवान श्री राम और माता सीता की बातचीत खास नृत्य शैली में होगी। इस महोत्सव में 12 राज्यों के 270 प्रतिभागी, छत्तीसगढ़ के 70 कलाकार और विदेशों से आए 27 कलाकार अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे। महोत्सव की शाम भी काफी खास होगी। आज गायिका सन्मुख प्रिया और शरद शर्मा अपना कार्यक्रम पेश करेंगे। इससे पहले अपने रायगढ़ प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए से ज्यादा के विभिन्न विकास कार्यों का भूमि पूजन और शिलान्यास किया। इस दौरान उन्होंने दूरस्थ अंचलों के लोगों तक स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से धर्मजयगढ़ और पुसौर विकास खंड में अट्ठावन लाख रुपए से ज्यादा की लागत के दो हमर लैब का लोकार्पण किया। विधानसभा चुनाव के पहले आज रायपुर में कई जानी मानी हस्तियों सहित करीब 300 लोगों ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली। इनमें पद्मश्री अनुज शर्मा और आर एस बारले, पूर्व आईएएस आरपीएस त्यागी के अलावा किसान, पार्षद, वकील, व्यवसायी और समाजसेवी शामिल हैं। इन सभी ने भाजपा प्रदेश प्रभारी ओम प्रकाश माथुर, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव, पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, सांसद सुनील सोनी सहित पार्टी के दिग्गज नेताओं की मौजूदगी में भाजपा में प्रवेश लिया। इस मौके पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने कहा कि कांग्रेस ने प्रदेश की दशा और दिशा को खराब किया है। अब सब मिलकर छत्तीसगढ़ को बचाने का काम करेंगे। आज इतने सारे लोगों के पार्टी में शामिल होने से निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को और ताकत मिलेगी।
मोदी जी के नेतृत्व में भारत जिस हिसाब से आगे बढ़ाते, सेवा सुशासन और गरीब कल्याण के काम करते, और आज भारतीय जनता पार्टी जो दुनिया के सबसे बड़े राजनीतिक दल है, वो दल में अनेक बड़े बड़े आदमी मन, अनेक नामी प्रख्यात कलाकार और अलग अलग क्षेत्र के सिद्धहस्त सब जन शामिल होए अपन टीम के साथ। मैं पार्टी के परिवार में सभी जन के हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। आप सबके आय से निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी और मजबूत होई।
वहीं भाजपा की सदस्यता लेने वाले जाने माने अभिनेता पद्मश्री अनुज शर्मा ने कहा कि भाजपा राष्ट्रवादी पार्टी है, उनकी भावनाएं शुरू से ही इस पार्टी के साथ जुड़ी रही हैं। पार्टी जो भी जिम्मेदारी देगी वे उसे पूरा करेंगे।
कला जो है ना एक राष्ट्रवाद से जुड़े है और भारतीय जनता पार्टी एक ऐसे पार्टी जो राष्ट्रवादी पार्टी जिनकर पर राष्ट्र प्रथम वाले बात होते हैं, तो ऑब्वियस है कि आपके जो इमोशन होते हैं वो आप ऐसे पार्टी के साथ जुड़ते हैं। तो एक कारण मैं भारतीय जनता पार्टी, मैं तो एक कार्यकर्ता के नाते, एक आम कार्यकर्ता के नाते भारतीय जनता पार्टी में प्रवेश कर रहा हूँ। पार्टी जो बात कही।
भाजपा का ये कार्यक्रम रायपुर स्थित पार्टी मुख्यालय एकात्म परिसर में आयोजित किया गया था। एनटीपीसी सीपत द्वारा इन दिनों स्वच्छता पखवाड़ा मनाया जा रहा है। इसके तहत विभिन्न साइट्स, टाउनशिप परिसर और परियोजना के आसपास वृहद पैमाने पर स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें सभी कर्मचारी उत्साह के साथ भाग ले रहे हैं। इसी क्रम में उसलापुर रेलवे स्टेशन पर सफाई अभियान चलाया गया। परियोजना प्रमुख एन श्रीनिवास राव, कार्यकारी निदेशक के नेतृत्व में एनटीपीसी सीपत के वरिष्ठ कार्यपालक कर्मचारियों और संविदा श्रमिकों ने सामूहिक रूप से इसमें भागीदारी की। इस दौरान स्टेशन और प्लेटफॉर्म के चारों तरफ साफ सफाई की गई। रेलवे स्टेशन पर आने जाने वाले यात्रियों को भी सफाई के प्रति जागरूक करते हुए स्वच्छ भारत और स्वस्थ भारत का संदेश दिया गया। कार्यकारी निदेशक एन श्रीनिवास राव ने बताया कि ये स्वच्छता अभियान आगे भी जारी रहेगा। अभियान के तहत रेलवे स्टेशन में डस्टबिन उपलब्ध कराया गया है।
आज का हमारा एनटीपीसी सीपत का तरफ से, थर्मल पावर स्टेशन तरफ से करीबन 50 से अधिक लोग हमारा वहाँ पे एनटीपीसी स्टेशन से इधर आया हुआ है। उसलापुर रेलवे स्टेशन में ये जो स्वच्छता पखवाड़ा चल रहा है एनटीपीसी में, हर स्टेशन में जो रेलवे स्टेशन को हम लोग अपनाया है, उसलापुर रेलवे स्टेशन को यहाँ पे आज जो स्वच्छता पखवाड़ा करके हम लोग यहाँ पे साफ सुथरा किया है रेलवे प्लेटफॉर्म्स में। और आगे इसको जारी रखने के लिए हम लोग यहाँ पे 16 डस्टबिन हम लोग रेलवे स्टेशन मास्टर को दिया गया है, ताकि उसमें सूखा और गीला अलग अलग रखे, उसको परिशुभ्र रखे हम लोग ये पावर उसलापुर रेलवे स्टेशन को।
स्टेशन मास्टर के एस नेताम और अन्य वरिष्ठ रेलवे अधिकारियों ने एनटीपीसी सीपत के इस प्रयास की सराहना करते हुए रेलवे स्टेशन को स्वच्छ रखने का संकल्प लिया। इस अभियान में रेलवे कर्मचारियों ने भी सहयोग दिया। कांकेर जिले में परलकोट जलाशय के वेस्ट वियर से लगातार चार दिनों तक 4000 क्यूबिक मीटर से ज्यादा पानी बेवजह बहा देने के मामले में पखांजूर पुलिस ने तीन अधिकारियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। इनमें food inspector Rajesh Vishwas, SDO R L Dhiwar और सब इंस्पेक्टर छोटेलाल ध्रुव शामिल हैं। इस बीच जल संसाधन विभाग ने आर एल धीवर को छत्तीसगढ़ सिविल सेवा नियम के प्रावधानों के तहत निलंबित कर दिया है। विशेष सचिव अनुराग पांडे ने इस संबंध में कल आदेश जारी कर दिया है। निलंबन अवधि में उन्हें मुख्यालय अधीक्षण अभियंता इंद्रावती परियोजना मंडल जगदलपुर में संबद्ध किया गया है।
गौरतलब है कि निलंबन आदेश में आर एल धीवर के द्वारा इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं किए जाने और जलाशयों के नियमित पर्यवेक्षण न करने को लापरवाही माना गया है। विभाग ने फूड इंस्पेक्टर राजेश विश्वास को पहले ही निलंबित कर दिया है। किसानों की आय बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार अनेक योजनाएं चला रही है। इनमें से एक है प्रधानमंत्री जन उर्वरक परियोजना। इसके तहत किसानों को नीम लेपित यूरिया दी जा रही है, जो सामान्य यूरिया के मुकाबले ज्यादा असरकारक है। छत्तीसगढ़ के किसान भी इस योजना का लाभ ले रहे हैं। दुर्ग जिले के जेवरा सिरसा स्थित सोसाइटी में भी रोजाना नीम लेपित यूरिया की खरीदी करने के लिए बड़ी संख्या में किसान पहुंच रहे हैं। किसानों ने बताया कि नीम लेपित यूरिया से फसल भी भरपूर होती है, जिससे उनकी आमदनी बढ़ी है। ये एक अच्छा कीटनाशक भी है।
अपना नीम कोटेड यूरिया जो है वो खाद जो है जल्दी घुलता भी नहीं है और उसमें जो जो उसकी क्षमता है कीड़ा मकोड़ा मारने की वो भी है उसके अंदर में और ज़मीन भी पोली करता है और उसमें उत्पादन भी अच्छा आता है और कीड़े मकोड़े उसमें मर जाते हैं, नहीं आते उतने।
नीम लिपिड यूरिया ला इस्तेमाल करथव है ना, ओकर से कोई कीड़ा मकोड़ा भी कीटनाशक नहीं होय और उत्पादन भी ठीक रथे।
एक साल हो गए नीम यूरिया यूज़ करत। सामान्य ला दस बोरा छींचत रहे एला साते बोरा यूज़ करथन है नी। और साढ़े तीन एकड़ ज़मीन है मोर।
का फायदा होथे और
एमे कीड़ा मकोड़ा कम होथे मात्रा में, ओमे ज़्यादा होत रहिस।
उत्पादन?
उत्पादन सही है।
ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी एकता साहू ने बताया कि क्षेत्र के लगभग सभी किसान नीम लेपित यूरिया का इस्तेमाल करने लगे हैं और इस यूरिया की कीमत सामान्य यूरिया के मुकाबले कम है। इसका असर भी ज्यादा समय तक रहता है।
यूरिया क्योंकि उसमें नीम तेल का कोटिंग है तो वो बहुत समय तक पौधों में रहता है और उसका, उसके पोषक तत्व ज़्यादा समय तक पौधों को मिलता है, तो इसलिए। और दूसरा नीम तेल होने की वजह से वो आ, कीटनाशक का भी उसमें उपयोग किया, मतलब कीटनाशक भी उसमें होता है तो कीटों को भी वो मार, मतलब उसमें कमी आती है। अब ये जो योजना है ये दो साल 2015 मई से केंद्र सरकार द्वारा आ, मतलब लागू किया गया है। तो कि हमारे क्षेत्र में सारे कृषक जो है वो अब इस योजना का लाभ ले रहे हैं और उनको, उनका इसका बहुत फ़ायदा हो रहा है।
गौरतलब है कि प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना के तहत केंद्र सरकार द्वारा वर्ष 2015 से किसानों को नीम लेपित यूरिया उपलब्ध कराया जा रहा है। और आइए अब देखते हैं कुछ खबरें जिलों से।
बेमेतरा जिले में फर्जी अंक सूची के जरिए नौकरी हासिल करने के आरोप में दो महिला शिक्षाकर्मियों को बर्खास्त कर दिया गया है। ये शिक्षाकर्मी विकास खंड साजा के सुवरतला और केवतरा प्राथमिक शाला में लंबे समय से पदस्थ थीं। जांच में मामला सही पाए जाने के बाद जिला शिक्षा अधिकारी अरविंद मिश्रा ने दोनों महिला शिक्षाकर्मियों पर बर्खास्तगी की कार्रवाई की है। कोंडागांव पुलिस अधीक्षक वाई अक्षय कुमार ने कोंडागांव जिले का चार्ज लेने के बाद नक्सल प्रभावित मर्दापाल, पुंगारपाल, गोलाबंड सहित कई थानों का दौरा किया। एसपी ने थाने में पदस्थ जवानों से मुलाकात कर उनका हालचाल जाना। उन्होंने जवानों को जनता से अच्छा व्यवहार करने के लिए हिदायत दी और विजिबल पुलिसिंग करने के आदेश दिए। बिलासपुर जिले में महात्मा गांधी ग्रामीण औद्योगिक पार्क रीपा के अंतर्गत किए गए नवाचार से स्थानीय युवाओं को अपना सुनहरा भविष्य गढ़ने में मदद मिल रही है। यहां मिल रही मुफ्त वाईफाई सेवा की मदद से वे प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। जिले में धौरामुड़ा, अकलतरी, रानीगांव, करगीकला, वेद परसदा, बेलपान और गनियारी गौठानों में संचालित रीपा में वाईफाई की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। और आइए देखते हैं अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। रायगढ़ में आज से शुरू हुआ तीन दिवसीय राष्ट्रीय रामायण महोत्सव। विभिन्न राज्यों और विदेश से आए कलाकार देंगे अपनी प्रस्तुतियां। पद्मश्री अनुज शर्मा, आर एस बारले, पूर्व आईएएस आरपीएस त्यागी सहित करीब 300 लोगों ने भाजपा की सदस्यता ली। एनटीपीसी सीपत ने स्वच्छता पखवाड़े के तहत उसलापुर रेलवे स्टेशन पर चलाया सफाई अभियान। और 4000 क्यूबिक मीटर से ज्यादा पानी बेवजह बहा देने के मामले में तीन अधिकारियों के खिलाफ मामला दर्ज, एसडीओ निलंबित। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुआ। नमस्कार।